अलमुनी एकड़ में किसानों को अवोकाडो की फिर से बम्पर पैदावार मिली है। बाल्टियां की बाल्टियां भर रही हैं। तब भी होआकिन मोन्तेस जैसे फल उत्पादक किसान मांग पूरी नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने अपने छोटे से बागान को बढ़ा दिया है, जहां वो चेरी मोया फल भी उगाते हैं।
En aguacate la demanda también ha subido bastante, un 100%.
अवोकाडो की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, सौ परसेंट।
En aguacate ha subido aún más la demanda. Y, y, y ocurre lo mismo, que el aguacate no está la cosa plantando más que chirimoya.
हम लोग अब चेरिमोया से ज़्यादा अवोकाडो ही लगाते हैं।
यूरोप में हर साल करीब सात लाख टन अवोकाडो की खपत होती है। बिजनेस फल फूल रहा है। 45 मिनट की ड्राइव पर है वेलेज मलागा। वहाँ बड़े बड़े इलाके अवोकाडो के बागानों में तब्दील किए जा चुके हैं। पौधे बहुत पानी सोखते हैं, जबकि वो कम हो रहा है। किसान एक नज़दीकी तालाब से पानी लेते हैं, लेकिन ये गैर कानूनी है। तालाब भी 30 परसेंट ही भरा है, यानी और ज़्यादा फसल इलाके के लिए घातक होगी।
Periodos de sequía eh, cada vez más recurrentes estamos viendo, quizás por el cambio climático, pues entonces es una ecuación que obviamente da como resultado una disminución drástica de los recursos hídricos.
एक के बाद एक सूखा पड़ने लगा है, शायद जलवायु परिवर्तन की वजह से। पानी भी काफ़ी कम हो गया है। एक तरफ ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल है तो दूसरी तरफ बारिश ना होने से तालाब भी नहीं भर पाते हैं।
Porque por un lado se está consumiendo más de la cuenta y por otro lado no se repone ese agua mediante la lluvia.
पानी की कमी से अवोकाडो का शानदार बिजनेस ठप पड़ सकता है, इसलिए होआकिन मोन्तेस धीरे धीरे ड्रिप इरिगेशन का रुख कर रहे हैं।
Aquí tenemos lo que hablábamos anteriormente, lo que es el riego localizado.
हम लोग लोकल स्तर पर सिंचाई के साधन इस्तेमाल कर रहे हैं।
Esto antes se regaba por inundación, traíamos el agua por las acequias de los romanos y la dejábamos entrar en la finca y mojábamos todo el suelo en manta.
पहले हम कुएँ से रोमन सिंचाई नालों की मदद से पानी खींच कर ले आते थे।
वेलेज मलागा में एक ऑर्गेनिक अवोकाडो बागान ज़्यादा किफ़ायती किस्में उगाने की उम्मीद रखता है। छः महीनों तक सेंसर के इस्तेमाल से ये देखा गया है कि पानी की खपत कितनी नीचे गिरी है और पेड़ों को कब पानी देना है।
De esa manera eh, le estamos dando al aguacate prácticamente el agua que necesita en cada momento, sin exceso y sin defecto.
इस तरह हम सही समय आने पर सही मात्रा में अवोकाडो को पानी देते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं और बहुत कम भी नहीं।
Y creemos que podemos mantener la productividad del, del aguacate y reducir el consumo del agua pues posiblemente eh, un 30% más o menos con este sistema.
तीस फीसदी पानी कम कर दिया है। लगता है कि हमारा उत्पादन बना रहेगा।
यहाँ अवोकाडो का व्यापार एक ही चीज़ पर निर्भर है, वो है पानी।